दोस्तों, जब आपके खेत में हमारी फसलें जमकर तैयार होती हैं, उससे पहले ही विभिन्न प्रकार के जो खरपतवार हैं हमारे बिन बुलाए मेहमान की तरह आ जाते हैं और हमारी फसलों की जो खुराक है, जो राशन पानी है, जो पानी है अर्थात नमी है, और जो हम विभिन्न प्रकार के माइक्रोन्यूट्रिएंट डालते हैं, विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व डालते हैं, विभिन्न प्रकार के जो खाद डालते हैं, उन्हें चट करने लगते हैं। अर्थात वो हमारे जो पौधों की खुराक हमारे पौधों को मिलनी चाहिए, हमारी फसल को मिलनी चाहिए, वो लेना शुरू कर देते हैं, जिससे हमारी फसल पिछड़ जाती है। क्योंकि दोस्तों, ये जो खरपतवार होते हैं, इनकी जो जड़ें होती हैं ये बहुत जल्दी फैलती हैं हमारी फसल के मुकाबले, और इनसे जब प्रतिस्पर्धा होती है तो हमारी फसल पिछड़ जाती है। कुल मिलाकर हमें नुकसान उठाना पड़ता है। और दोस्तों, जब हम बाद में अपनी फसल में विभिन्न प्रकार के जो खरपतवार नाशक हैं उनका प्रयोग करते हैं, फसल उगने के बाद, घास उगने के बाद, तो जब तक काफ़ी नुकसान हो गया होता है और सभी प्रकार के खरपतवार हमारे नष्ट नहीं हो पाते हैं। तो आज जब हम बात करेंगे वो खरपतवारों को नष्ट करने की नहीं करेंगे, हम करेंगे बात कि हमारे खेत में किसी भी प्रकार के खरपतवार उगने ही ना पाएँ, जमने ही ना पाएँ। अर्थात हमारा जो फसल है वो एक समान मात्रा में जमे, लेकिन उसके साथ जो खरपतवार जमते हैं, उगते हैं, वो नहीं जमने पाएँ। तो जब हमारी फसल साफ़ सुथरी होगी, उसमें किसी प्रकार के खरपतवार नहीं होंगे, तो हमारी फसल एक समान चलेगी, ज़्यादा उत्पादन देगी और उसका जो विकास जब तेज़ी से होगा तो ज़्यादा उत्पादन मिलना स्वाभाविक है। क्योंकि दोस्तों, जब हम जो विभिन्न प्रकार के जो पोषक तत्व डालते हैं, विभिन्न प्रकार के जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स डालते हैं, विभिन्न प्रकार के जो खाद डालते हैं, तो जब उसमें खरपतवार होंगे नहीं तो पूरी की पूरी खुराक हमारी जो फसल है, हमारे जो पौधे हैं, जो हमने बुआई की है, उन्हें मिलेंगे और हमारी फसल एक समान मात्रा में बढ़ेगी। कुल मिलाकर हमें ज़्यादा पैदावार मिलेगी। तो दोस्तों, अब जान लेते हैं कि ऐसा कौन सा खरपतवार नाशक है जो उगने से पहले ही हमारे विभिन्न प्रकार के खरपतवारों को नष्ट कर देता है, अर्थात उन्हें जमने ही नहीं देता, उन्हें उगने ही नहीं देता। और यदि आपने इसका स्प्रे कर दिया तो आपके खेत में विभिन्न प्रकार के खरपतवार, विभिन्न प्रकार की जो घासें होती हैं वो उगने ही नहीं पाएंगी, जमने नहीं पाएंगी। तो दोस्तों, इस खरपतवार का नाम है पेंडामेथ्रिन थर्टी परसेंट ई सी और इसकी जो मात्रा आपको लेनी है वो लेनी है एक लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से। ये अधिकतर फसलों के लिए है। यह आप इसका प्रयोग गन्ने की फसल में कर सकते हैं, आलू की फसल में कर सकते हैं, और आप जैसे गाजर की फसल में कर सकते हैं, धनिया की फसल में कर सकते हैं, पालक की फसल में कर सकते हैं, भिंडी की फसल में कर सकते हैं और विभिन्न प्रकार गेहूं की फसल में कर सकते हैं। यदि आप विभिन्न प्रकार के जो अनाज हैं उनकी फसल की बुआई करते हैं या फिर जो बड़ी फसलें होती हैं उनकी बुआई करते हैं तो उसमें आपको एक लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से मात्रा लेनी है। यदि आप नाजुक फसलें प्रयोग करते हैं, जैसे आपकी सरसों है, या मूली है या आपका धनिया है और विभिन्न प्रकार की जो छोटी-छोटी सब्जियां होती हैं उनमें आपकी मात्रा 800 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से होनी चाहिए। और इसमें जो प्रयोग करते समय इस बात की आपको सावधानी रखनी चाहिए कि हमारे खेत में नमी होनी चाहिए। कुछ फसलें तो ऐसी होती हैं कि हाँ, बुवाई के तुरंत बाद सिंचाई करनी होती है, उसमें तो आप स्प्रे करने के बाद सिंचाई कर दें या फिर स्प्रे करने के 24 घंटे के बाद सिंचाई कर दें। तो इससे जो आपको फ़ायदा होगा ये होगा कि आपके खेत में विभिन्न प्रकार के खरपतवार उगेंगे ही नहीं, और जब ये खरपतवार नहीं उगेंगे तो आपकी जो फसल है वो एक समान विकास करेगी, कुल मिलाकर ज़्यादा विकास करेगी और जो उत्पादन देगी वो ज़्यादा देगी। तो आप इसका जो प्रयोग है विभिन्न प्रकार की फसलों में कर सकते हैं। और मात्रा हमने बता दी। और पानी की जो मात्रा आपको लेनी है 200 से 300 लीटर प्रति एकड़, ये उन फसलों के लिए है जो हमारी फसलें सूखी में बुवाई होती है, अर्थात पलेवा करके बुवाई होती है। और जो फसलें हमारी हमारी बुवाई के बाद उनकी तुरंत सिंचाई करते हैं तो उसमें जो मात्रा हम लेते हैं 150 से 200 लीटर लेते हैं। ये पानी पर्याप्त होता है एक एकड़ के लिए। और इस प्रकार आप इसका प्रयोग करके आसानी से अपने खरपतवारों को जमने से रोक सकते हैं और अपनी फसल से ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, यदि हम हाथ से, खुरपी की सहायता से, निराई से, गुड़ाई से यदि खरपतवारों को हटाते हैं तो उसमें हमारा काफ़ी पैसा खर्च हो जाता है और हमारा समय भी बर्बाद होता है और कुछ ना कुछ खरपतवार रह ही जाते हैं। जब तक हमें निकाल लेते हैं तब तक से पहले हमें ये काफ़ी नुकसान पहुंचा चुके होते हैं। तो इसलिए ये जो खरपतवार नाशक दवा है, अर्थात ये फसल बोने के बाद 24 घंटे के अंदर इसका प्रयोग करना है। और खरपतवार के उगने से पहले जब हम स्प्रे कर देते हैं तो हमारी जो घास है, हमारे जो खरपतवार हैं वो उगने ही नहीं पाते हैं। अब इसमें कुछ हम सावधानियाँ बरतनी चाहिए। जब हम स्प्रे करते हैं तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमें अपनी फसल पर जो हमने ज़मीन है हमारी उस पर एक समान मात्रा में स्प्रे करना चाहिए। ये नहीं कहीं दो बार चला गया या कहीं बिल्कुल नहीं गया। जहाँ दो बार जाएगा तो थोड़ा बहुत फसल को नुकसान हो सकता है और जहाँ जो फुहारा नहीं जाएगा, स्प्रे नहीं जाएगा, वहाँ खरपतवार उग सकते हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखें, पूरे खेत में एक समान मात्रा में खरपतवार नाशक का स्प्रे करें। और स्प्रे करते समय जो सावधानियाँ होती हैं उन्हें बरतें, जैसे कि मास्क लगाना है, दस्ताने पहनने हैं और जब तेज़ हवाएं चल रही हों तो उस समय भी स्प्रे नहीं करनी चाहिए और जब हवा बंद हो जाए तभी हमें स्प्रे करना चाहिए। और दोस्तों, चलते चलते आपसे अनुरोध करेंगे, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके जाइए, वीडियो को लाइक करके दूसरे किसान दोस्तों में शेयर करें। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में नेटअप के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।